Haryana में योजनाबद्ध शहरीकरण को लेकर बढ़ावा देने के लिए Gurugram में शुक्रवार को द्विदिवसीय Urban Development Conclave शुरू हुआ। इस कॉन्क्लेव का शुभारंभ Haryana के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने किया। मुख्य सचिव संजीव कौशल ने कहा है कि सरकार अलॉटियों को आश्वस्त करने के लिए तंत्र विकसित करने पर काम कर रही है। आपको बता दें कि कॉन्क्लेव के समापन समारोह में मुख्यमंत्री मनोहर लाल मुख्य अतिथि होंगे।
हमारे साथ additional chief secretary DevendraSingh ji भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, यही है, लगातार रियल एस्टेट सेक्टर को लेकर बहुत सारी, क्योंकि रेरा के आने के बाद बहुत सारी उम्मीदें जगी हैं एंड यूजर से लेके बिल्डर तक। इस तरह के इवेंट की खास बात करें तो क्या मकसद रहा है इसके आयोजन के पीछे?
देखिए, रेरा आने से काफ़ी सुविधाएं मिली हैं अलॉटीज़ को भी, डेवलपर्स का भी सारा सिस्टम रेगुलेट हो गया जैसे आप अभी बता रहे थे। लेकिन उसके बाद भी कुछ चैलेंजेस, क्योंकि नया एक्ट है 2016 में आया था और कई चैलेंजेस आते हैं, बिल्डर्स को भी, अलॉटीज़ के भी इश्यूज हैं। इसी प्रकार से अगर हम डिपार्टमेंट के नज़रिए से देखें Town & Country Planning, तो रेरा एक बहुत अच्छा प्रोग्रेसिव स्टेप था, लेकिन उसके बावजूद भी कई इश्यूज हैं जिसमें हमने इस सेमिनार में ये माना है कि हमारे डिपार्टमेंट में भी अगर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है तो क्यों ना इस पर भी खुल के चर्चा की जाए। उदाहरण के तौर पे एक हमने इसमें सेमिनार में एक टॉपिक रखा, streamlining the functioning of the department, कि जो अप्रूवल्स हैं टाइम बाउंड हों, समय से मिलें, क्योंकि ये सेक्टर इतना इंपॉर्टेंट है रियल एस्टेट सेक्टर, और अनफॉर्चुनेटली पाँच छः सालों से डाउन था, पहली बार थोड़ा रिवाइवल के आसार नज़र आए हैं, ठीक है ना। तो हम चाहते हैं इसमें और मोमेंटम मिले, क्योंकि पहली बात तो ये सेक्टर 10 से 12% जो है ना जीडीपी में कंट्रीब्यूट करता है। लगभग 200 एंसिलरी इंडस्ट्रीज से जुड़ी हुई हैं, जो मतलब दूसरे सेक्टर्स जुड़े हुए हैं, इसलिए इसका इकोनॉमिक मल्टीप्लायर इफेक्ट बहुत बड़ा है। तीसरा, इसमें एम्प्लॉयमेंट काफ़ी जनरेट होती है, तो इसलिए इस सेक्टर को मोमेंटम देना, बूस्ट देना ऐसे स्टेज पे जबकि ऑलरेडी टेक ऑफ स्टेज पे है, तो हम, हमारा ये, ये विश्वास है। और ख़ास तौर पे जो माननीय मुख्यमंत्री हैं हमारे Haryana के, उन्होंने जिस तरह एक यूनिक पॉलिसीज शुरू की थी लो कॉस्ट हाउसिंग की, तो ये सेक्टर अपार्ट फ्रॉम की भाई प्रॉस्पेरिटी लेके आता है, इकोनॉमिक मल्टीप्लायर है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है, low cost housing provide roof, जिस तरह हर आदमी के सिर पे एक छत, एक छत हो, प्रधानमंत्री का भी सपना है, माननीय मुख्यमंत्री महोदय की भी ये मंशा, और उन्होंने पॉलिसी बड़ी अच्छी हमारी अफोर्डेबल हाउसिंग, दीनदयाल जनवास योजना ऐसी निकाली है पूरे देश में जो अद्वितीय है। तो उस मकसद से भी रियल एस्टेट सेक्टर का प्रमोशन होना और उसकी डेवलपमेंट होना और फास्ट पेस पे होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए हमने सोचा है कि इसमें सभी स्टेक होल्डर, यानी कि अलॉटीज़ की जो समस्या ऑफ लेट आपने सुना होगा स्ट्रक्चरल सेफ्टी के इशू आए चिंटल के इशू होने के बाद, उसको भी एड्रेस कर पाए हम। इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ Gurgaon फरीदाबाद में कि जो एक्सटर्नल डेवलपमेंट या इंटरनल डेवलपमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर वो फास्ट पेस पे हो, क्योंकि उससे अलॉटीज़ डायरेक्टली इफेक्ट होते हैं, वो इश्यूज अलॉटीज से रिलेटेड हो गए।
डेवलपर्स के कुछ इश्यूज हैं, टाइम बाउंड अप्रूवल हो और वो स्पीड से अपने काम कर सकें, कुछ एसेट्स किसी वजह से जो स्ट्रेस हो गई थी उनका रेजोल्यूशन फास्ट हो पाए, तो ये इनसे रिलेटेड इश्यूज हो गए। गवर्नमेंट के अपने इश्यूज हैं कि गवर्नमेंट जो है अलॉटीज और डेवलपर्स के साथ साथ अपना जो एक्सटर्नल डेवलपमेंट चार्जेस जो, जो उसकी डिफ़ॉल्ट उसके लिए एक विकास, एक हम स्कीम भी लेके आए थे विवाद से समाधान, तो इस तरह के ड्यूज़ की रिकवरी कैसे हो और सेक्टर को हम गति किस तरह से प्रदान करें, तो सभी स्टेक होल्डर्स की प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस को मद्देनजर रखते हुए ये सेमिनार रखा गया है। और ये पहला ऐसा कंबाइंड एफर्ट है जिसमें रेरा की अथॉरिटीज़ दोनों हमारी जो है रेरा Gurgaon, रेरा पंचकुला और डिपार्टमेंट Town & Country Planning ने कंबाइंड इस सेमिनार का आयोजन किया है इन सभी प्रॉब्लम्स के निदान के लिए।
निश्चित रूप से सराहनीय पहल है सर, और जिस तरह से Town & Country Planning जो डिपार्टमेंट है पहली बार इस तरह से सामने आ रहा है। लेकिन अमूमन ये होता है कि इस तरह के कॉन्क्लेव होते हैं, डिस्कशंस होते हैं और जो चीज़ें निकल के आती हैं वो ज़मीन पर किस तरह से पहुंचेंगी, लागू होंगी, इसको कैसे इंश्योर किया जाएगा?
हाँ, देखिए, एक आ, मेरे ख्याल से हमने जब खंडेलवाल साहब के साथ मिलके हमने जब ये प्लान किया था तो एक हमने निर्णय ले लिया था कि ये सेमिनार जो है आमतौर पे सेमिनार होते हैं ऑप्टिक्स के लिए, कॉस्मेटिक्स के लिए, तो हमारा ये सेमिनार प्रॉब्लम सॉल्विंग सेमिनार है ही। तो इसमें जो आप कह रहे हो ग्राउंड लेवल की जो सॉल्यूशंस ढूंढेंगे उनको सिरे चढ़ाएंगे, बस इस मकसद से सेमिनार हो रहा है। तो जो भी प्रॉब्लम पहले लिस्ट करेंगे, ये प्रॉब्लम्स हैं लिस्ट की हुई हैं ऑलरेडी सेशंस में, और वी विल, हमारी अटेम्प्ट या कोशिश ये होगी उसका ऐसा प्रैग्मेटिक सोल्यूशन निकले जो सिरे चढ़ाया जा सके। तो प्योरली ये मकसद है हमारा, it is not only for the purpose of conducting a seminar.
ये बड़ा भरोसा दिया है Devendra Singh जी ने, और जिस तरह से ये इवेंट होने जा रहा है दो दिन का, एक यूनिक है और एक बहुत बड़ी पहल है। और ज़मीन पर रियल एस्टेट, क्योंकि जिस तरह से देश की इकोनॉमी की बात करें, रोजगार की बात करें, एक बहुत बड़ा सेक्टर है, उसे लेकर ये अपने आप में एक ऐसी पहल होगी जो एक नज़ीर बनेगी।